क्या आपका भी सपना है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, BHU और अन्य टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटी से LLB और BLLB कोर्स करने का? तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा चैनल आप सभी को LLB और BLLB के लिए जो है legalstudies का एक हज़ार जो है उससे भी अधिक बहुविकल्पी प्रश्न कराएगा। यदि आप इतना तैयार कर लेते हैं तो CUET में आने वाले 50 क्वेश्चनों में आप 40 क्वेश्चन ज़रूर कर लेंगे, ठीक है। और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आएंगी तो आप हमारे वीडियोस को स-, अ, मतलब कि लाइक भी दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी ज़रूर से, अ, शेयर करिएगा। तो ये हमारा एक हज़ार प्रश्नों की श्रृंखला का कौन सा वीडियो है, पहला वीडियो है। इसके बाद भी मैं आपके सामने वीडियोज़ लाऊंगा। तो चलिए आज के वीडियो की करते हैं शुरुआत। देखिए हमारे सामने यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि भारत का संविधान किस तिथि को प्रवर्तन में आया, ठीक है। भारत का संविधान जो है वह किस तिथि को प्रवर्तन में आया, ये हमारा यहाँ पर कौन सा क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन इसमें है आपका 12 जनवरी 1950, दूसरा ऑप्शन है 26 जनवरी 1950, तीसरा ऑप्शन है 10 फरवरी 1947 और आपका चौथा ऑप्शन है जो इसमें, अ, 26 नवंबर 1949। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि 26 जनवरी 1950 को जो है, ध्यान दीजिए, 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान जो है प्रवर्तन में आया था, मतलब उसको लागू किया गया था। आप सभी को ये बात पता होनी चा-, चाहिए, ठीक है। यदि आप कहेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में मैं हर प्रश्न से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट 4-5 जो भी रहेगा वो भी क्लियर कराता चलूँगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का यही आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट नंबर हमारा है कि भारतीय संविधान के ऐतिहासिक विकास का काल प्रारंभ होता है। जो आपका भारतीय संविधान है उसके ऐतिहासिक विकास का जो है काल प्रारंभ होता है, तो 1600 ईस्वी और अठारह सत्तावन ईस्वी, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, उन्नीस सौ पचास ईस्वी। तो इसमें जो आपका सही जवाब है वो आपका हो जाएगा 1600 ईस्वी। कौन सा जवाब सही हो जाएगा? 1600 ईस्वी आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्न में से किसने भारतीय संविधान को, निम्न में से किसने भारतीय संविधान को अर्धसंघीय संविधान कहा है? मतलब निम्न में हमारे पास चार ऑप्शन हैं, इनमें से कौन से ऐसे हैं जो भारतीय संविधान को जो है अर्धसंघीय संविधान कहा है, ठीक है। तो ऑप्शन ए है प्रोफेसर के सी वियर ने, ऑप्शन बी है प्रोफेसर जेनिन्स ने, ऑप्शन सी है प्रो-, जॉन ऑस्टिन ने, एंड ऑप्शन डी है जस्टिस कृष्ण अय्यर ने। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब आपका होगा वो option number A professor K Weir ने कहा था कि भारतीय संविधान को अर्धसंघीय संविधान कहा गया, ठीक है।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस अधिनियम ने सर्वप्रथम संपूर्ण भारत के लिए एक विधानमंडल की स्थापना का प्रावधान किया था? किस अधिनियम ने संपूर्ण भारत के लिए एक विधानमंडल की मतलब स्थापना का प्रावधान किया था? तो हमारे पास पहला ऑप्शन है अठारह सौ तिरपन के राजलेख ने, दूसरा ऑप्शन है 1833 के राजलेख ने, तीसरा ऑप्शन है 1813 के राजलेख ने और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब आपका निकल कर आएगा इसमें अठारह सौ तिरपन के राजलेख ने, ठीक है। कौन सा जवाब यहाँ पर सही हो जाएगा? अठारह सौ तिरपन के राजलेख ने। ये वाला जवाब आप सभी का क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न जल्दी से देखने की कोशिश करेंगे। अगला प्रश्न हमारा, भारतीय नागरिकता प्राप्ति की विधियां हैं। जो भारतीय नागरिकता प्राप्ति की विधियां हैं वो कौन सी हैं? पहला नंबर जम्मू से, दूसरा नंबर वंशक्रम से, तीसरा नंबर जो है रजिस्ट्रीकरण से और चौथा नंबर उपरोक्त सभी से। तो देखिए ये आपका जो प्रश्न है इसका सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त सभी से, मतलब जम्मू से भी, वंशक्रम से भी और रजिस्ट्रीकरण से भी भारतीय नागरिकता की प्राप्त करने की विधियां हैं, आप सभी को पता होना चाहिए बात, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? ठीक है, तो लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? हमारे पास पहला ऑप्शन इसमें है गणेश वासुदेव मावन मावलंकर, दूसरा ऑप्शन है सर फ्रेडरिक वाइट और तीसरा ऑप्शन है अनंत शयनम, ठीक है, आयंगर भी इसमें है आगे आयंगर, और अगला है आपका डॉक्टर नीलव नीलम संजीव रेड्डी। तो इसमें से आपका कौन सा जवाब सही हो जाएगा ये हमें यहाँ पर आपको बताना है। तो पहला ही जवाब सही हो जाएगा गणेश वासुदेव मावलंकर, ये लोकसभा का पहला अध्यक्ष, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि अब भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किस वर्ष किया गया था? जो आपका भारतीय संविधान है इसकी मतलब कि प्रस्तावना में संशोधन जो है किस वर्ष किया गया था ये हमको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन ए 1978 में, ऑप्शन बी 1976 में, ऑप्शन सी जो है आपका उन्नीस सौ इक्यावन में एंड ऑप्शन डी जो है 1980 में। तो इस प्रश्न का जो सही नंबर आपका जवाब हो जाएगा वो आपका जो है आ, इस प्रश्न का जो आपका सही जवाब हो जाएगा वो आपका होगा बी नंबर। तो बी नंबर ऑप्शन 1976 में क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर है आपका भारतीय दंड संहिता की किस धारा में संयुक्त उत्तरदायित्व का मतलब उत्तरदायित्व का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया? धारा एक सौ चौवन, धारा दो सौ धारा एक सौ उनचास और धारा चौंतीस तथा एक सौ उनचास में। तो इस प्रश्न का सही जवाब हमें ढूंढकर यहाँ पर आप सभी को बताना है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा धारा चौंतीस और एक सौ उनचास में। क्या जवाब सही हो जाएगा? धारा चौंतीस और एक सौ उनचास में भारतीय दंड संहिता की धारा में संयुक्त उत्तरदायित्व का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, वह करार जो विधि द्वारा प्रवर्तनीय ना हो कहलाता है। वह करार जो विधि द्वारा प्रवर्तनीय ना हो वह कहलाता है शून्य, वैध, शून्यकरणीय, अवैध, अवैध, ठीक है। तो आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा शून्य, ठीक। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, जब किसी प्रस्थापना का प्रतिग्रहण कर लिया जाता है तो वह प्रस्थापना बन जाती है। मतलब कोई प्रस्थापना है, यदि उसका प्रति, प्र, प्रतिग्रहण कर लिया जाता है तो वह प्रस्थापना बन जाती है। क्या बन जाती है? वचन, या फिर करार, या फिर संविदा, या फिर समाश्रित संविदा। तो हमारे पास यहाँ पर चार ऑप्शन है, इसमें से जवाब तो एक ही सही हो जाए होगा, ठीक है। अब वो जवाब आपका क्या होगा यहाँ पर हमें देखने वाली बात है, ठीक है। तो जवाब इसका सही हो जाएगा वचन। क्या हो जाएगा? वचन इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला नंबर है भारतीय संविदा, ठीक है। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर प्रवृत्त हुआ था। तो कई ऑप्शन हमारे पास है। पहला ऑप्शन 10 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर, दूसरा ऑप्शन हमारे पर है पास है पच्चीस जुलाई अठारह सौ बहत्तर, तीसरा है हमारे पास 10 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी, अगला है 1 सितंबर अठारह सौ बहत्तर। तो जो आपका यहाँ पर पहला ऑप्शन है 10 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर, यही आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। 10 मतलब कि यहाँ पर दिसंबर, सितंबर मैंने बोल दिया था, 10 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है सूत्र, मतलब यहाँ पर इसमें एक सूत्र दिया गया है, बिना क्षति के हान, ये एक सूत्र है, ठीक है। का अर्थ है, मतलब इसका क्या अर्थ है? ऑप्शन ए, बिना विधिक अधिकार का उल्लंघन किए हुए वाद नहीं लाया जा सकता है। पहला ऑप्शन बी है जो है आपका, प्रत्येक क्षति वाद को जन्म देती है। अगला है नगण्य क्षति होने पर वाद नहीं लाया जा सकता है। और आपका चौथा है वाद लाने के लिए क्षति जो है आपका महत्वपूर्ण है। तो इसमें जो आपका सही जवाब हो जाएगा वो कौन सा होगा? तो इसमें भी आपका ऑप्शन नंबर ए, बिना विधिक अधिकार का उल्लंघन किए हुए वाद नहीं लाया जा सकता है, ठीक है। ये बात ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सूत्र से रिलेटेड है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक।
अगला भी है आपका एक और सूत्र है, अंग्रेजी में लिखा है रिप, रिस्पॉन्डेड सुपीरियर का अर्थ है, रिस्पॉन्डेड सुपीरियर का अर्थ है। ऑप्शन ए प्रतिवादी उत्कृष्ट, ऑप्शन बी प्रतिवादी नगण्य, ऑप्शन सी प्रत्येक हानि के लिए प्रतिवादी उत्तरदायी होता है, और ऑप्शन डी जो है आपका उपरोक्त में कोई नहीं। ये हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन है, तो इसमें भी एक बार फिर से सही जवाब बन जाएगा पहला वाला ऑप्शन, प्रतिवादी उत्कृष्ट। ठीक है, प्रतिवादी उत्कृष्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, संयुक्त अपकृतकर्ताओं का दायित्व होता है। संयुक्त अपकृतकर्ताओं का दायित्व होता है, तो हमारे पास कई ऑप्शन है, केवल संयुक्त, केवल पृथक, संयुक्त और पृथक दोनों, उपरोक्त में कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त एवं पृथक दोनों आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आई होप कि ये वाला प्रश्न भी आप सभी को समझ में आ गया। नेक्स्ट वाला लिखते हैं, और ये आपका इस वीडियो में आखिरी प्रश्न भी होने वाला है। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे ज़्यादा प्रश्न लाने की। अगला है, कठोर दायित्व का नियम किस वाद में प्रतिपादित किया गया था? कठोर दायित्व का नियम जो है किस वाद में प्रतिपादित किया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, रायलैंड्स, रायलैंड्स बनाम फ्लेचर, इसी वाद में जो है प्रतिपादित किया गया था। ठीक है, आई होप कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स में शेयर करिएगा, और ऐसे और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।